हेलो दोस्तों, जय हिंद टू एवरीवन। तो दोस्तों आज अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं assam rifles की जो आपकी रिक्रूटमेंट आई हुई है उसके बारे में। तो दोस्तों अपन इस वीडियो में बात करेंगे इसमें कितने फॉर्म जो हैं अभी तक अप्लाई हो चुके हैं और दोस्तों फिजिकल में आपका इसमें क्या-क्या रहने वाला है और फिजिकल का एडमिट कार्ड जो है कब तक आ सकता है। तो दोस्तों आर्मी के अकॉर्डिंग ही दोस्तों इसमें जो है काफ़ी फास्ट रिक्रूटमेंट चलती है। दोस्तों एक मंथ के अंदर लगभग इस रिक्रूटमेंट को कंप्लीट करवा लिया जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी लास्ट डेट जो है उन्नीस नवंबर लास्ट डेट है और 18 दिसंबर से आपके फिजिकल स्टार्ट होने वाले हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही जल्द जो प्रोसेस होती है दोस्तों assam rifles की। तो दोस्तों अगर आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है तो ठीक है, अदरवाइज अगर आपने फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो दोस्तों आपको एक बार आपकी जो क्वालिफिकेशन है पोस्ट वाइज वो आपको ज़रूर देख लेना है, ताकि लास्ट में जाके दोस्तों आपको पछताना ना पड़े। तो दोस्तों समय रहते ही आपको जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक बार अच्छी तरह से देख लेना है, उसके बाद ही आपको जो है फॉर्म फिलअप करना है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, मैं आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन इसमें बताने वाला हूं। और साथ ही अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट अपडेट जो है आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसमें कितने फॉर्म अभी तक दोस्तों कल की डेट तक, यानी दोस्तों कल 8 नवंबर था, 8 नवंबर तक कितने फॉर्म इसमें फिलअप हुए हैं उसकी अपन इसमें बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं एप्लीकेशन नंबर ए आर 2024 यानी assam rifles 2024। दोस्तों ये स्टार्टिंग का जो है एक दिया हुआ है, ये दोस्तों भर्ती का कोड है। बाकी दोस्तों ये जो लास्ट के जो डिजिट है दोस्तों उन्हीं से आपको पता चलेगा कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं। तो दोस्तों अभी तक छप्पन सौ के प्लस यानी छप्पन सौ प्लस यानी पाँच हज़ार छः सौ प्लस अभी तक इसमें फॉर्म फिलअप किए गए हैं। और दोस्तों आज जो है 9 नवंबर है तो इसका लास्ट डेट जो है उन्नीस नवंबर है। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म जो हैं लास्ट डेट में ही दोस्तों अप्लाई होते हैं। लास्ट के जो पाँच से छः दिन बचते हैं दोस्तों उसी में सबसे ज़्यादा फॉर्म फिलअप होते हैं। तो दोस्तों अभी तक जो है छप्पन सौ के करीब इसमें फॉर्म अप्लाई हुए हैं और इसमें वैकेंसी जो है एक सौ इकसठ वैकेंसी है। कैटेगरी वाइज दोस्तों अलग-अलग वैकेंसी हैं और पोस्ट वाइज अलग-अलग हैं और स्टेट का भी दोस्तों इसमें अलग-अलग वैकेंसी दिया हुआ है, हर स्टेट का अलग वैकेंसी है कैटेगरी वाइज और पोस्ट वाइज। तो दोस्तों अभी तक जो है छप्पन सौ आप बारह मान सकते हैं, कुछ भी मांग सकते हैं दोस्तों। आगे का जो है मैंने यह हाइड कर दिया है, छप्पन सौ के करीब अपन अभी तक मान सकते हैं इसमें फॉर्म अप्लाई हुए हैं। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं फिजिकल के बारे में, यानी इसका फिजिकल जो है कब तक स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। तो दोस्तों इसमें नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, पहले से ही मेंशन किया हुआ है कि आपका फिजिकल जो है 18 दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है। मतलब दोस्तों 18 से ही आपका जो है फिजिकल स्टार्ट होने वाला है। तो आपका एडमिट कार्ड कब तक आ सकता है? तो दोस्तों आपका एडमिट कार्ड जो है 10 दिसंबर से 12 दिसंबर के बीच दोस्तों आपका एडमिट कार्ड आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि दोस्तों ये रिक्रूटमेंट जो है काफ़ी फास्ट रिक्रूटमेंट चलती है assam rifles की। दोस्तों आर्मी की तरह ही इसमें एक मंथ के अंदर लगभग प्रोसेस कंप्लीट करवा लिया जाता है। तो दोस्तों इसमें जो है फिजिकल भी आपका साथ रहता है और आपका जो ट्रेड टेस्ट है, और दोस्तों इसमें लगभग पोस्ट के अंदर जो है ट्रेड टेस्ट भी कर आपसे करवाया जाने वाला है। और साथ ही दोस्तों आपका मेडिकल भी उसी टाइम होता है और रिटन एग्जाम भी आपका दोस्तों उसी टाइम होता है। यानी 10 दिन के पीरियड के अंदर दोस्तों आपसे जो है ऑल प्रोसेस करवा लिया जाता है। तो दोस्तों आपका एडमिट कार्ड जो है 10 दिसंबर तक आने की पॉसिबिलिटी है। अगर आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है तो दोस्तों अभी से आप जो है रनिंग की प्रिपरेशन में लग जाइए, क्योंकि आपका फिजिकल जो है 18 दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। अगर आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर आपने फॉर्म फिलअप नहीं किया है और आप फॉर्म फिलअप करने जा रहे हैं तो आपको एक बार एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ दोस्तों आपको जो है वहाँ पे परेशानी हो सकती है अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन नहीं है और आपने फॉर्म फिलअप कर दिया और दोस्तों आप जो है आसाम के अंदर रिक्रूटमेंट देखने के लिए चले गए तो दोस्तों आपका जो है टाइम भी वेस्ट होने वाला है और पैसे भी दोस्तों आपके जो है वेस्ट होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों नज़दीक सेंटर इनके नहीं दिए जाते हैं। ओनली आसाम के अंदर और नागालैंड के अंदर ही दोस्तों जो है इसके सेंटर आते हैं। तो दोस्तों अपन अभी बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं पहली पोस्ट के बारे में। दोस्तों पहला है पर्सनल असिस्टेंट। तो दोस्तों इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। रैंक इसमें आपकी रहने वाली है वारंट ऑफिसर की। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी इंटरमीडिएट यानी सीनियर सेकेंडरी यानी टेन प्लस टू आपकी इसमें होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों स्केल टेस्ट नॉर्मल्स ऑन कंप्यूटर यानी दोस्तों इसमें डिक्टेशन आपसे लिया जाता है और आपकी एज जो है दोस्तों इसमें 18 से 25 आपकी एज होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगला जो है ट्रेड का रिलीजियस टीचर, तो दोस्तों इसके लिए आपकी पोस्ट रहने वाली है नायक सूबेदार के लिए इसमें, और इसमें केवल मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपके पास ग्रेजुएशन होने चाहिए, मध्यमा होनी चाहिए इन संस्कृत और भूषण इन हिंदी। और आपकी एज जो है 18 से 30 साल आपकी एज होनी चाहिए। उसके बाद अगला जो है लाइनमैन फ़ील्ड। तो दोस्तों इसमें जो है ओनली मेल कैंडिडेट के लिए ही ये रिक्रूटमेंट है। रैंक इसमें आपकी राइफलमैन की रहने वाली है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी इसमें टेंथ प्लस में आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के अंदर। तो दोस्तों इसमें ओनली इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले कैंडिडेट ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज जो है 18 से 23 रहने वाली है। उसके बाद दोस्तों रिकवरी व्हीकल मैकेनिकल के लिए इसमें ओनली मेल कैंडिडेट ही फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और टेंथ प्लस में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए व्हीकल मैकेनिकल के अंदर। और उसके बाद आपकी एज जो है इसमें 18 से 25 आपकी एज होनी चाहिए और रोड, और दोस्तों अगला जो है ब्रिज और रोड का, इसमें दोस्तों मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नायक सूबेदार की पोस्ट है और आपके पास टेंथ और उसके साथ ही आपके पास सिविल इंजीनियरिंग के अंदर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। दोस्तों शायद इसमें जो है डिग्री वालों को अलाउ नहीं किया जाएगा, ओनली डिप्लोमा वाले कैंडिडेट ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और एज भी दोस्तों इसमें 18 से 23 आपकी एज रहने वाली है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल। तो दोस्तों इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नायक सूबेदार के लिए आपकी पोस्ट रहने वाली है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग के अंदर। तो दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग वाले जो हैं इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दिया हुआ है दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग डिग्री 18 से 30 साल इसमें आपका रहने वाला है। उसके बाद अगला जो है ड्राफ्टमैन, ड्राफ्टमैन के अंदर दोस्तों आपकी रैंक जो रहने वाली है वारंट ऑफिसर के लिए रैंक रहने वाली है। Education qualification ten plus two plus में आपके पास जो है थ्री ईयर का जो है डिप्लोमा होना चाहिए आर्किटेक्टल असिस्टेंटशिप के अंदर पॉलिटेक्निकल कॉलेज। यानी दोस्तों अगला आपने डिप्लोमा किया हुआ है आर आर्किटेक्ट के अंदर तो ही दोस्तों आप जो है इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं ड्राफ्टमैन के अंदर। अगला है प्लम्बर, प्लम्बर के अंदर दोस्तों आपके पास टेंथ प्लस में जो है आईटीआई होना चाहिए प्लम्बर ट्रेड के अंदर। अगला जो है सर्वाइवर का दोस्तों इसमें हवलदार की आपकी पोस्ट रहने वाली है और टेंथ प्लस में आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए सर्वाइवर का। अगला जो है एक्सरे असिस्टेंट के लिए तो दोस्तों इसमें आपकी जो पोस्ट रहने वाली है हवलदार के लिए पोस्ट रहने वाली है, टेन प्लस टू पा, पास होना चाहिए और प्लस में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोलॉजी में। यानी दोस्तों आपके पास जो है डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोलॉजी और आपकी एज जो है 18 से 23 आपकी इसमें एज होनी चाहिए। तो दोस्तों ये अगर आपके पास इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन है तो दोस्तों आप जो है इसके लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं इसमें फिजिकल के बारे में। तो दोस्तों आपकी फिजिकल जो है मेल कैंडिडेट के लिए सभी ट्रेड के लिए पाँच किलोमीटर आपकी रनिंग रहने वाली है और 24 मिनट का आपको इसमें टाइम दिया जाएगा। और फीमेल कैंडिडेट के लिए 1600 मीटर रनिंग होने वाली है, साढ़े आठ मिनट का आपको इसमें टाइम दिया जाएगा। तो दोस्तों इसमें मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हैं इसमें। और दोस्तों जो इसमें दिया हुआ लद्दाख रीजन के लिए 1600 मीटर रनिंग वाली वाली है सात मिनट के अंदर और फीमेल के लिए 800 मीटर रनिंग वाली होने वाली है पाँच मिनट के अंदर। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं इसमें हाइट और चेस्ट के बारे में। तो दोस्तों इसमें जो पोस्ट दी हुई हैं, हवलदार एक्सरे असिस्टेंट, हवलदार सर्वाइवर, आईटीआई राइफलमैन और lineman field rifleman, plumber, rifleman, recovery vehicle mechanical, इनके लिए 170 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। OBC, UR, EWS, SC candidate के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए। उसके बाद दोस्तों एसटी कैंडिडेट के लिए इसमें एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट रहने वाली है और इसमें आपकी चेस्ट रहने वाली है मेल कैंडिडेट के लिए 80 से पिचासी सेंटीमीटर और छिहत्तर से इक्यासी सेंटीमीटर। उसके बाद दोस्तों इसमें दिया हुआ है जो minimum height for the candidate falling in the category of Garhwal, Kumaon, Gorkha, Dogra, Maratha candidate belong to the state of the Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Himachal Pradesh, Kashmir, Leh और Ladakh division of the Jammu and Kashmir. अगर यहाँ से आप बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी होनी चाहिए। दोस्तों अगली पोस्ट जो है आपकी नायक सूबेदार ब्रिज और रोड, नायब सूबेदार electrical, mechanical, warrant officer, draughtsman के लिए आपकी सेम दोस्तों हाइट रहने वाली है, जो उपली पोस्ट के अंदर बताया गया है वही दोस्तों जो है आपकी रहने वाली है। उसके बाद अपन बात कर लेते हैं वारंट ऑफिसर्स पर्सनल असिस्टेंट के लिए। तो दोस्तों इसमें जो है थोड़ा आपकी हाइट जो है इसमें कम रहने वाली है। OBC, UR, EWS, SC के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए, एक सौ पचपन सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट के लिए। और दोस्तों सेम जो है एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आपकी हाइट रहने वाली है S C S T category के लिए। और दोस्तों ये जो मैंने आपको बताया था जिसमें आपको हाइट में रिलेक्शन मिलता है उसके लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट आपकी होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगला जो है नायक सूबेदार रिलीजियस टीचर के लिए दोस्तों सेम आपकी इसमें हाइट रहने वाली है। तो दोस्तों ये जो है आपका फिजिकल इसमें रहने वाला है, पाँच मिनट किलोमीटर की आपकी रनिंग रहने वाली है, चौबीस मिनट का आपको इसमें टाइम मिलने वाला है। तो दोस्तों आपको एक बार नोटिफिकेशन अच्छी तरह से रीड करने के बाद ही आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।